हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में जिसमें हम CURRENT TOPICS के विषय में डिस्कस करते हैं। और आज के हमारे टॉपिक हैं ब्लू फ्लैग प्रमाणन। तो क्या होता है ब्लू फ्लैग प्रमाणन, ये किसे दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है और क्यों दिया जाता है, इसके बारे में डिटेल से हम डिस्कशन करेंगे। और उसके बाद जो दूसरा टॉपिक होगा हमारा वो होगा महानंदा पक्षी उत्सव, यानी अभी एक बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज होना है तो उसको उसके बारे में देखेंगे, कहाँ पर ये ऑर्गेनाइज होगा और क्या है इसमें खास, इन सभी के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले इसमें देखेंगे ब्लू फ्लैग प्रमाणन क्या होता है, यानी ब्लू फ्लैग इसे टैग भी कह दिया जाता है, एक सर्टिफिकेट होता है जिसे ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट कहा जाता है। तो ये दिया जाता है समुद्र तट, समुद्री तट यानी जो बीचेस होते हैं, sea beaches होते हैं, उनको दिया जाने वाला ये एक प्रमाण पत्र या एक सर्टिफिकेट होता है जो किसे दिया जाता है, समुद्री तटों को दिया जाता है, जो बीच होते हैं उनको दिया जाता है। और क्यों दिया जाता है, जो बीच, जो समुद्री तट क्या होते हैं, नीट एंड क्लीन होते हैं। इसके अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं जिसके द्वारा ये दिया जाता है। तो इसमें कई सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखा जाता है, उसके बाद ही उस तट को, उस बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जाता है। और ये देता कौन है, तो एक डेनमार्क के कोपेनहेगन में एक ऑर्गेनाइजेशन है, डेनमार्क का एक शहर है कोपेनहेगन, जहाँ का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम आपको याद रखना है foundation, foundation for, foundation for environmental, foundation for environmental education, ये उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है फाउंडेशन फॉर इन्वायरमेंटल एजुकेशन, और ये डेनमार्क के कोपेनहेगन में है। तो इसी के द्वारा ब्लू फ्लैग जो सर्टिफिकेट है वो दिया जाता है समुद्री तटों को। और ये किस लिए, इसका उद्देश्य क्या है, तो पर्यावरणीय जो जागरूकता है, जो इन्वायरमेंटल अवेयरनेस है, उसको फैलाने के लिए ही ये ब्लू फ्लैग टैग दिया जाता है। और ये 1985 से दिया जा रहा है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और इसमें क्या होता है, पर्यावरण और पर्यटन से जुड़े 33 जो टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं, जो 33 शर्तों को उस बीच को पूरा करना होता है, तभी उस बीच को यानी उस समुद्री तट को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जाता है। और इन 33 शर्तों में जो मुख्य मुख्य हैं उनको कई सारे पैरामीटर्स में बांटा जाता है, जैसे पर्यावरणीय शिक्षा यानी जो इन्वायरमेंटल एजुकेशन होती है वो किस प्रकार से है, और क्वालिटी ऑफ वाटर यानी वाटर क्वालिटी क्या है उस एरिया की, और उसके साथ ही साथ वहाँ पर क्या मैनेजमेंट है, इन्वायरमेंट क्या, इन्वायरमेंट का क्या मैनेजमेंट है, उसको ध्यान में रखा जाता है। और उसके साथ ही सिक्योरिटी की वहाँ पर क्या व्यवस्था है, इन सभी पैरामीटर्स को ध्यान में रखकर ब्लू फ्लैग जो सर्टिफिकेट है वो दिया जाता है।
उसके पहले हम देख लेते हैं जो हमारे अन्य बीच हैं जिनको ब्लू फ्लैग टैग मिला हुआ है। तो इसमें कर्नाटक के दो बीच हैं। कर्नाटक के कौन-कौन से? तो एक है कारूर कोड व पदुबिद्री, ये दो बीचेस हैं जो कर्नाटक के, इनको ब्लू फ्लैग टैग मिला हुआ है। और एक दीव का यानी दमन दीव है, उस वाले का एक घोघुला नाम से समुद्री तट है, उसको भी मिला हुआ है ब्लू फ्लैग टैग। और उड़ीसा का golden beach, golden beach Orissa, इसको भी ब्लू फ्लैग टैग मिला है। और अंडमान निकोबार का राधानगर बीच जो कि बहुत ही खूबसूरत बीच है, तो इसको भी ब्लू फ्लैग टैग मिला हुआ है। ये कहाँ है? अंडमान निकोबार। और उसके अलावा एक है काप्पड़, ये केरल का द्वीप है। तो ये इन द्वीपों को भी, यानी सॉरी इन बीचेस को भी जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट है वो मिला हुआ है। और शिवराजपुर समुद्र इस समय क्यों न्यूज़ में है, यानी ये बीच क्यों न्यूज़ में है, तो ये स्थित है कहाँ? गुजरात में। और इसको भी अभी अक्टूबर 2020 में ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया था। तो इसको अब और विकसित किया जा रहा है, यानी गुजरात सरकार के द्वारा 100 करोड़ का जो बजट है वो इसके लिए लाया गया है। यहाँ पर डेवलपमेंट किया जाएगा इस बीच का, और इसमें जिससे कि जो टूरिज्म है वो यहाँ पर बढ़ सके, क्योंकि ब्लू फ्लैग का जो टैग है वो ऑलरेडी इसके पास है, लेकिन यहाँ पर और कई सारे जो सुविधाएं हैं उनकी व्यवस्था करनी होगी गुजरात सरकार को, अगर इसका जो टूरिज्म है वो इनको बढ़ाना है। तो इसीलिए यहाँ पर 100 करोड़ का बजट पास किया गया है गुजरात सरकार के द्वारा कि हम इसका डेवलपमेंट करेंगे, देन फिर इसमें जो पर्यटन के चांसेज हैं वो बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए ये न्यूज़ में था। और इसके साथ ही हमने देखा कि ब्लू फ्लैग जो प्रमाणन है, जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट है वो क्यों दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है। तो ये ऑल ओवर टॉपिक था। अब देखते हैं अपना आज का जो दूसरा टॉपिक है, महानंदा पक्षी उत्सव। तो ये एक बर्ड फेस्टिवल है जिसे महानंदा पक्षी उत्सव कहा जाता है, बर्ड फेस्टिवल। और ये अभी ऑर्गेनाइज होना है कहाँ? तो पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में इसका, इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। और ये कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में एक महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। पश्चिम बंगाल में महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है किस वाले एरिया में? तो दार्जिलिंग, जो कि एक जिला भी है, और दार्जिलिंग वाला एरिया, जो दार्जिलिंग वाला रीजन है वहीं पर स्थित है ये महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहां पर इस बर्ड फेस्टिवल का आयोजन होना है, ऑर्गेनाइज होना है। क्योंकि ये जो महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ पर जो बर्ड की स्पीसीज हैं तो 300 से ज़्यादा बर्ड की स्पीसीज यहाँ पर पाई जाती हैं, 300 से ज़्यादा प्रजातियाँ यहाँ पर पाई जाती हैं इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है और फ्लोरा एंड फौना बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर पाया जाता है, इसीलिए ये रिच बायोडाइवर्सिटी वाला एरिया है। और यहाँ पर बर्ड वॉचिंग का ये एक फेस्टिवल होता है जिसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा। तो ये महानंदा पक्षी उत्सव उसी के नाम पर है, यानी महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के ही नाम में है, तो इसीलिए आपको इसको लर्न करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पर पाए जाने वाले जो मुख्य पक्षी हैं, इसमें आपका हॉर्नबिल आता है, ग्रेट हॉर्नबिल हो गया, और स्विफ्ट नाम से पक्षी है, बैबलर है। तो ये सभी किसकी बर्ड्स की जो ये काफ़ी सारी प्रजातियाँ हैं जो यहाँ पर पाई जाती हैं। तो ये आप देख सकते हैं कई सारी बर्ड की प्रजातियाँ इस वाले एरिया में पाई जाती हैं, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाले एरिया में पाई जाती हैं, इसीलिए यहाँ पर ये बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज होगा और इसीलिए ये इस समय न्यूज़ में है महानंदा पक्षी उत्सव। तो आपसे पूछा जा सकता है कि जो महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ स्थित है, और अगर आपको इनमें कन्फ्यूज़न है कि नेशनल पार्क किसे कहते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किसे कहते हैं, इनमें क्या डिफरेंस होता है और बर्ड सेंचुरी क्या है, टाइगर रिजर्व, इन सभी के बारे में डिटेल से आपको जानना है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर स्टैटिक जीके वाले पार्ट में आप वो वीडियो देख सकते हैं, जिसमें पूरी तरीके से डिटेल में समझाया गया है क्या इनमें डिफरेंस होता है और क्या होता है नेशनल पार्क, क्या होती है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन सभी के बारे में डिटेल से वहाँ पर बताया गया है, तो आप उसे देख सकते हैं। तो ये हमारा ऑल ओवर टॉपिक था महानंदा पक्षी उत्सव से रिलेटेड। अब देख लेते हैं दो और हमारे बर्ड फेस्टिवल हैं, ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहे अभी रिसेंटली जनवरी में ही ये दोनों जो बर्ड फेस्टिवल हैं ये चर्चा में रहे, तो इनके बारे में देख लेते हैं। इसके बारे में तो हमने आपको पहले ही बताया था कि जो Hakki HABBA BIRD FESTIVAL है ये कर्नाटक में, कर्नाटक में मनाया गया, अभी रिसेंटली यानी जनवरी में ही इसका आयोजन किया गया है। तो हक्की हब्बा क्या है, ये एक बर्ड फेस्टिवल है जो कि जिसका आयोजन कर्नाटक में किया गया है। और उसके साथ ही साथ Kalrav Kalrav अभी न्यूज़ में ये आया था रिसेंटली, तो ये बिहार में, ये भी एक बर्ड फेस्टिवल है जो कि बिहार में मनाया जाएगा। ये भी बर्ड फेस्टिवल है, बिहार में मनाया जाएगा। बिहार में भी एक पक्षी अभ्यारण्य है नागी नटकी, इस नाम से एक पक्षी अभ्यारण्य है जहां पर इस बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया गया है, जिसे नाम दिया गया है Kalrav. और हक्की अब्बा ये भी बर्ड फेस्टिवल है, और महानंदा पक्षी उत्सव यानी महानंदा BIRD FESTIVAL. तो ये तीन बर्ड फेस्टिवल एक साथ हमको याद रखने, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये हमारे ऑल ओवर, ऑल ओवर आज के टॉपिक थे, यानी कि ब्लू फ्लैग टैग किसे कहा जाता है, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट क्या होता है, और उसके साथ ही साथ हमने देखे बर्ड फेस्टिवल जिसमें महानंदा BIRD FESTIVAL के बारे में डिटेल से हमने पढ़ा, और Kalrav और हक्की हब्बा के बारे में हमने आपको पहले भी बताया। तो आप इसी तरीके से हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा फेसबुक पेज भी फॉलो करें। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।